नमस्ते दोस्तों आज दो तीन बहुत important विशय इस समय आपके पास चर्चा के लिए हैं और मुझे मालूम है कि आप उन विशयों को लेकर तमाम तरीके से अपनी बात सोच रहे हैं, कर रहे हैं, जो भी सचेत लोग हैं कम से कम इस पारे में निश्चित रूप से बात कर रहे ह तीन बड़े मुद्दे इस समय भारत में समाजिक रूप से अगर देखा जाये तो बहुत महत्पूर्ण सवाल इस समय खड़े हुए हैं, इसमें पहला सवाल जो है वो जो medical entrance का exam है उसमें OBC reservation का है, दूसरा सवाल मज्द प्रदेश, चत्तिसगर और जारखंड में OBC को जो कम reservation मिलता है, 27% की जवया सिर्फ 14% reservation मिलता है, इस से जुड़ा सवाल है, यह दूसरा सवाल है जो इस समय एक बहुत बड़े प्रशन के रूप में पूरे देश की राजनीत को तमाम तरीके से प्रहुईत कर रहा है, और तीसरा प्रशन जो है वो जातिवार जणगणना का ह तो तीनों प्रशन को समेटने के लिए शायद एक बातचीत काफी नहीं है, तो तीनों पर तीन अलग-अलग facebook live आने वाले समय में, समभता इसमें से एक facebook live मैं आज ही रात में 9.30 बजे के आसपास करूंगा, और इसके अलावा नीट का सवाल मेरे ख्याल से, नीट के सवाल पर जो detailing है, जो इसका विस्तार है, जो इसका एक broad framework क्या-क्या है, इस पर मैं 9.30 बजे एक बार आप से आकर फिर से बातचीत करूंगा, क्योंकि ये बहुत current सवाल है, दूसरा प्रशन जो है, वो जिन राज्यों में OBC का आरक्षन 27% नहीं मिल रहा है, जहां पर 50-60% OBC जादा अबादी का, ये सवाल कैसे हल होगा, इस पर मैं कल आप से बातचीत करूंगा, और आज जो मैं आपको, आज Facebook पर आपके सामने मैं लाइव हूँ, इसमें मुखिरुप से मैं काश्ट सेंसस का जो सवाल है, जाती जनगन्ना का सवाल है, इसको मैं आपके सामने रखन की कोशिश करूंगा, इससे रिलेटेड जो भी प्रशन आपको पूछना हो, कृपिया वो अपने कमेंट में जरूर पूछें, और जितने लोग अभी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, प्रिंस, मौरिया, दीपक कुमार, और जैसे अभी एक सवाल आया है, कि दलित नेता को OBC की जरूरत नहीं है, इस तरह की तमाम सारे कमेंट्स आ रहे हैं, बोद्रा साहब, कई सारे लोग की कमेंट्स आल्रेडी आने लगे हैं, तो मुझे लगता है कि आप लोग इसको काफी घंभीरता से देख रहे हैं, रमन राधा साहब का कमेंट है, धंबीर यादो जी का ए आप लोग शेयर का जो बटन है, उसको एक बार आप प्रेस कर दीजिए, तो आपके और जो फ्रेंड लिस्ट में लोग हैं, वो भी इसको आप सारे लोग देख पाएंगे, तो क्रिपया सारे मित्र इसको जो शेयर का बटन है, उसको आप लोग प्रेस कर लें, क्योंकि पूर्ण मान रहे हैं तो जाहिर है कि आपके दोस्तों के लिए भी ये बहस महत्पूर्ण होगी ये चर्चा महत्पूर्ण होगी तो कृपया शेयर का बटन अपने अपने मोबाइल पोन पर आप एक बार क्लिक कर लें और उसके बाद हम कास्ट सेंसस के सवाल पर एक डिटेल चर्चा एक विस्तारिक चर्चा रखेंगा और आप सबके सवालों के जवाब मैं इसमें लेने की कोशिश करूँगा और अपनी छमसा के हिसाब से जो भी बेश्ट है इसको मैं रखने की कोशिश करूँगा कास्ट सेंसस पर मेरी एक किताब भी है जो मानक पॉब्लिकेशन से प्रकाशित हुई है और काफी चर्चित किताब रही है काफी लोग उसको खरीच चुके हैं और उसका सारा अंक बिक भी चुका है तो सारे लोग प्रिपया एक बार शेयर का बटन दबा दें और आप लोग की इजाज़त अगर हो तो और ओडियो अगर ठिक ठाक आ रहा ह है तो उसमें मुझे क्रेट देने की या उसके रेविन्यू में मुझे हिस्सेदारी करने की जरूत नहीं है वो इसको अपने हां लगा सकते हैं तो कास्ट सेंसस का जो सवाल है आप सब लोग ने क्योंकि अब इसको शेयर कर लिया है तो अब मैं अपनी बात्चित शुरू क कर रहा हूं कास्ट सेंसस का सवाल 2021 में इसलिए पूछा जा रहा है क्योंकि ये सवाल जो है वो सेंसस से जुड़ा हुआ है और सेंसस भारत में हर दस साल पर होने वाली एक सरकारी कवायद है और ये साल जनगन्ला का वर्ष है तो 2021 इससे पहले 2011 इससे पहले 2001 इससे पहले 1990 इससे पहले 1980 इस तरह से ये जनगन्ना की हिट्री है और ये जनगन्ना का वर्ष है इसलिए जनगन्ना से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल अगर है तो इस सवाल को इसी समय पूछा जाना चाहिए इसलिए कोई अगर कह रहा है कि ज से पहले क्यों पूच रहे हैं तो यह इन से जुड़ा वकताई सवाल नहीं है दो जार lagश अगर समय पर जो है उसको कराया गया है 1881 के बाद से जनगर्णा कभी भी अपने 10 साल के उस जो उसका फ्रेम है उससे बाहर कभी नहीं गई है अगर ये कोविड का पिरेड नहीं होता तो एक फरवरी से लेकर 28 फरवरी के बीच भारत में भी जनगर्णा हो चुकी होती और अभी का जो टाइम फ्रेम है इसके हिसाब से जनगर्णा को शप्टमबर में मोस्ट वर्ली हो जाना है तो जनगर्णा से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है ये इलक्षन से पॉलिटिक से सबसे अलग सवाल है इसको हर 10 साल कर होना ही है और इससे जुड़ा हुआ सवाल इस समय होगा बाकी लोगों के लिए मैं बेसिक इंडियन सेंसस की एक छोटी सी हिस्ट्री आपके सामने रखने के कोशिश करता हूं तीन से चार नेट में दुनिया के लगभग सारे देश जो डेमोक्रिटिक और या डेमोक्रिटिक कंट्री नहीं भी है वहां पर जंगर्णा होती है सेंसस की कारवाई होती है इसका परपस बहुत असपस्ट है कि 10 साल या कहीं कहीं अलग-अलग टाइम भी है आप समाज के बारे में और देश के बारे में सारे तरह के possible आंकडे जुटा लेते हैं और उसके आधार पर आप policies बनाते हैं या politics करते हैं जो भी करते हैं लेकिन उसका कोई data available नहीं obvious वजहों से लेकिन आपको उसके बाद वैसाली के गन्राज्यों अगर हमें भी जन गन्ना हुई है तो यह एक परमपराइश्की रही है ऐसा लोग कहते हैं हालांकि उसका कोई data available नहीं है भारत में आधनिक पिरियेड में पहली जो जन गन्ना हुई है व अलग हिस्सों में scattered तरीके से एक synchronized तरीके से नहीं की गई कारवाई की रूप में पहली जन गन्ना भारत में हुई है 1888 इसको याद रखिए इसके बाद लेकिन यह जन गन्ना चुकी बहुत बिखरी वी थी इसमें तमाम तरह के आँख्रे नहीं आ पाया थे तो एक comprehensive data नही सुरू होती है इसमें कुल मिलाकर 17 questions पूछे गए और इसमें सारी जन गन्ना जो है एक साथ पूरे भारत में कराई गई जी बहुत सारे नए लोग इसमें आप जुड़ चुके हैं अब इसमें साड़े 400 का सपास लोग अल्रेडी हैं महेंदर कमारियादो जी हैं और भी लिखेगा तो इसी तरह से लिखेगा तो 18-18 की जन गन्ना में 17 questions पूछे गये थे और पहली जन गन्ना में आपको religion का question पूछा गया था, language का question पूछा गया था, उसके बाद 18-18 में questions की संख्या 13 घटकर हो गई लेकिन उसमें भी कास्ट का question था, तो भारत में जो लगातार इसके बाद जन गन्ना होती रही उसमें जाती का प्रश्न पूछा गया, धर्म का प्रश्न पूछा गया, शिक्षा का प्रश्न पूछा गया, जेंडर का question पूछा गया, तो इस तरह के सारे questions पूछे गए, 1881 इसके बाद आपको 1908 तक, मतलब 1881, 1901 ये जन गन्ना लगातार, 302 में आप देखेंगे कि शाहुजी महराज, जो कोलापूर नरेश उस समय थे और चात्रपती सिवाजी महराज के वनसज वो हैं, उन्होंने अपने जो गैर ब्राम्बन जातियां हैं, उनके लिए सरकारी नौकरियां जो हैं, राज जी की जो और नौकरियां, उसमें 50% सीटें रिजर्व कर दी, अब ये जो रिजर्वेशन आया, इसके लिए जो डाटा उन्होंने कलेट किया, ये सारा डाटा उनको इन्ही सेंसस के फिगर कितने हैं, ये सारा डाटा आया और इसके बाद उनके पास एक दूसरा डाटा था, कि जो पोलापूर के सरकारी जो नौकर हैं, सरकारी कर्मचारी हैं, वो उनका कास्ट का फिगर आया, ये दोनों फिगर जब उन्होंने सामने सामने रखा, उनको पता चला कि पोलापूर की लगभग सारी आबादी बहुत छोटी से आबादी पांसात परसेंट के अलावा सारी आबादी जो जिसको आज की तारिक में सिडूल कास्ट या OBC कहते हैं या DNT या सिडूल ट्राइब करते हैं उनकी है जबकि सरकारी जो नौकरियां है उसमें 90 से 92 प्रतिसत 95 प्रतिसत तक ब्राह्मन जातियों के और कुछ कायस्त जातियों के लोग हैं ये असंतुलन उनको साहुजी महराज को नजर आया तो इसके आजार पर उन्होंने रिपोर्ट बनाई और वो सारा कुछी तिहास है आपके पास एवलेबल है उसको लेकर काफी बोक्स हैं कि किस तरह से उन्हो के सवालों से जुड़ा हुए सवाल है साहुजी महराज जिन्होंने बावा साव अंबेट करकी सिक्षा का वंदोवस्त किया उनकी पहली पत्रिका थी मूख नायक उसके लिए उन्होंने पहला सीड कैपिटल 2000 रुपे जो समय बड़ी रकम थी वो दिया बावा साब को उन् परत में रिजर्वेशन की जो हिस्ट्री है वो कास्ट सेंसस की हिस्ट्री से जुड़ी भी है यह कास्ट सेंसस की हिस्ट्री का एक पार्ट है अब इसके बाद जो इसके बाद जन्गंणा तो लगातार जारी रहती है उन्हीं से 11 में होती है उन्हीं से 20 में होती है उन्हीं नहीं किया जा सका इस वजह से इन सारी जन गन्नाउमक्यों की कास्ट का आंकड़ा है तो 1931 की जन गन्ना इस तारीक बहुत गोईर से आप याद दखिए बहुत important है कि 1931 की जन गन्ना आखरी जन गन्ना है जिसमे की चाती के आंकड़े इकथा कि गए ड़ए सबकुछ 1931 के आंकड़े काधार पर और उसको चुंकि बहुत कम लोग देखते हैं तो बना के वो अपने धंसे अपने-अपने कास्ट अपने-पने संख्या बढ़ा कर जो लिखने वाला होता है रिपोर्टर वो अपनी जात की संख्या बढ़ा कर वो बताता है और तमाम अग आखरी जनगनना होती है जिसमें की कास्ट से जुड़े हुए सारे आंकड़े एकठा की जाते हैं तो देखिए मैंने आपको बता है का 1888 तर फिर 881 महत्पूर्ण साल है जिसमें के हर 10 साल की जनगनना सुरू होती है फिर उन्हों से एक-टक की जनगनना होते है जिसके आंक पुझा गया है इसमें किसी जात को छोड़ा नहीं गया है और उसके आखड़ों का आपको जातर उन्वर्सिटी की लाइबरेरी में उन्हें से 30 की जनगन्ना एवलूबुल है वेब साइट पर भी आपकर आप भूनेंगे उन्हें से 30 की जनगन्ना तो थो मेस्पिकेटी ने जो परिस उन्वर्सिटी के प्रोफेसर हैं उन्हें भी अपनी वेब साइट पर डाला है तो ये जनगन्ना की रिपोर्ट आपको 1931 की जनगन्ना की रिपोर्ट आपको मिल जाएगी उसी का अधार पर भारत में अभी पॉलिसी बनती है अब 1931 में आपने में आपको बताया कि क्यों कास्ट की गिंती होने के बावजूद जनगन्ना की रिपोर्ट क्यों कंपाइल नहीं की गई उसको क्यों टेबुलेट नहीं किया जा सका और उसके बाद का वर्ष आपको 1931 के बाद उन्हें से क्या बनाता है अब 1931 से 1950 के भीच में भारत आजाद होता है भारत में संविधान लागू होता है और भारत में पहली कैबिनेट बन जाती है अब 1950 की जनगन्ना होनी है 1950 की जनगर्णा में भारत की सरकार जो पंडित ज्वारला नहरू की सरकार है वो ये फैसला करती है कि जनगर्णा के बाकी सवाल तो हम पूछेंगे लेकिन जो काष्ट का सवाल है इसको हम नहीं पूछेंगे 1950 पहली जनगर्णा है भारत के जनगर्णा की त्यास में जिसमें सरकार ये फैसला करती है कि हम जनगर्णा से जुड़ा हुआ जाती से जुड़ा हुआ प्रश्न इस जनगर्णा में नहीं पूछेंगे इसके पीछे तर्प क्या था? तर्प उस समय की सरकार का ये था कि हम एक model जो democracy है उसमें जा रहे हैं आधुनिक्ता में जा रहे हैं नए समय में जा रहे हैं नए लोक्तंत्र में जा रहे हैं तो कास्ट का जो question है इसको हम पीशे छोड़ जेते हैं हम मानके चलते हैं कि अब एक नागरिक की पहचान है जो भारतीय पहचान है वो सबसे महत्पून पहचान होगी और कास्ट की पहचान धिरे-धिरे पीछे चली जाएगी तो हम कास्ट की विंती नहीं करते हो तो 1950 में भारत सरकार के इस फैसले के बाद भारत में कास्ट सेंसस का चलन बंध हो जाता है लेकिन ये कहना पूरी तरह से सच नहीं है इसमें आपको मैं अपने ही संटेंस का एक वालिफायर दे रहा हूँ भारत सरकार ने फैसला किया तो कि कास्ट से जुड़ा हुआ कोश्चन नहीं पूछा जाएगा लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि कास्ट की गिंती बंध हो गई सरकार ने फैसला किया कि SC और ST से जुड़ा हुआ सवाल पूछा जाएगा हर जो जन्गन्ना का कर्मी आएगा वो जाएगा यह प्रश्ण पूछेगा कि आप SCSD है की नहीं है और उसके बाद उनकी कटेगरी पूछी जाएगी तो जाती कि जन्गन्ना भारत में कभी भी पूरी तरह से बंद नहीं भी SCSD की गिंती अभी भी होती है और इस साल जो जन्गन्ना होनी वाली इसमें भी SCRST का सवाल पूछा जाएगा तो continuously आप कास्ट का क्वेश्चन पूरी तरह से आप सेटसाइड नहीं करते हैं आप सेलेक्टिवली कास्ट का कवाल सवाल पूछते हैं तो अब आपको यह चौथा वाटर सेड इयर है जबकि जन्गन्ना से बड़ावाइक बड़ा बदला हो जाता है और सारी जातियों की गिंती बंद हो जाती है 1951 में इसके बाद 1951 आता है फिर 1961 आता है 1971 आता है इस बीच में एक चीज़ और हो जाती है जो समविधान में आर्टिकल 340 है जिसमें की यह कहा गया है कि एक केंज सरकार जो सरकार है वो एक आयोग का गठन करेगी जो socially और educationally backward classes का पता लगाएगी और उनसे जुड़ी हुई नीतियां बनाएगी 340 आर्टिकल बहुत सारे लोग कहते हैं कि बावा साहब ने OBC के लिए क्या किया उनको देखना चाहिए आर्टिकल 340 जो constitution माया है उससे जुड़ी हुई डिबेट आप देखेंगे को 340 बावा स की जो तीन वजह हैं बताई थी उसमें से दूसरी वजह जो है वो वजह बताते हैं कि हमने आर्टिकल 340 तो constitution में सामिल कर लिया मैं केविनेट का मेंबर हूँ मैं लौ मिनिस्टर हूँ और मैं इस लौ मिनिस्टरी में रहते हुए भी वो विस जो backward classes जोड़ी भी सरकार की policy ह उसको मैं बना नहीं पा रहा हूँ सरकार गठन नहीं कर रही है पिछड़ा वर्गायोग का और इसकी वजह से मैं इस्तिफा देता हूँ तो बावा साहब ने पिछड़े वर्गों के लिए इस्तिफा दिया है हिंदी code will इसकी दूसरी वजह थी तो बावा साहब के योगद आर्टिकल 340 और OBC के लिए क्या किया है बावा साहब ने कोई भी अगर प्रशन पूछे आपसे कि बावा साहब ने OBC के लिए क्या किया तो आप कहना चाहिए कि आप बावा साहब के रेजिनेशन लेटर पढ़िए उन्होंने लॉव मिनिस्टर से इस्तिफा दिया OBC के ल लोटते हैं तो इस बीच में पहला पिछड़ावार गायोग बनता है काका का लेलकर के धिस्ता में और वह ऐसी रिपोर्ट देता है जिसकी वज़ए से वह भी से रेजर्वेशन लाबू नहीं हो पाता है और उनके पास जातिक आंकड़ा नहीं अबलेबल है तो किसी तरह स और जन्गंडा नहीं होने के कारण कोई ठोस आंकड़ा नहीं होता है अब इसके बाद एक वर्ष आता है जन्गंडा का इस बीच में एक चीज़ और होती है कि जन्ता पार्टी की देश में सरकार बनती है इंद्रा गांधी हारती है और जो मुरार्जी भाई और उसके बाद चरण सिंग प्रधान मंतरी बनते हैं इस सरकार ने एक फैसला किया कि हमको दुसरा पिछड़ा वर्गायोग बनाना है तो दुसरा पिछड़ा वर्गायोग का गठन होता है बीपी मंदल उसके चेर परसन बनते हैं और इसको मंदल कमीशन के नाम से देश रांता है जिसकी वज़य से इस देश ने आज की तारिक में करीब करीब समझे कि 50 लाग से ज़्यादा लोगों को नौकरी मिली है OBC को मं बूरोज से ज़्यादा विद्यारती समय अलग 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 इनुवर्षी पर्ड़ समय मंधल कमीशन का योगडान 340 आर्टिकल से जो निकला है तो मंदल कमिशन का गठन होता है मंदल कमिशन अपना कारिय शुरू करता है और मंदल कमिशन का कारिय अगली सरकार तक जाता है इंद्रा गांधी के कारिकाल में इंद्रा गांधी का हमें इस बारे में सुपरकुजार होना चाहिए कि मंदल कमिश जो पिछड़ा वर्गायोग है उसमें काम नहीं किया लेकिन होने दिया तो पिछड़ा वर्गायोग अपनी रिपोर्ट जो है वो कॉंग्रेस के सासनकाल में राश्पती ज्यानी जयल सिंग को बीपी मंडल अपनी रिपोर्ट सौंपते हैं इस रिपोर्ट में बिल्कुल शुरुवात में ही, शुरुवात के ही दो तिन पन्ने के अंदर आप देखेंगे, तो BP मंडल ये लिखते हैं, हर मंडल कमिशनल ये लिखता है, कि जाती जन गणना नहीं होने की वज़े से, हमारे पास जाती हों के आखड़े नहीं थे, और इस आखड़े नहीं है, मंडल कमिशन ने ये सिफारिस की, कि अगली जो भी जन गणना हो, उसमें आपको, जो समाम जाती हों के आखड़े आपको इखटा कर लेने चाहिए, जाती की जन गणना करानी चाहिए, तो देखिए, मैंने आपको पताया कि किस तरह से कौन-कौन सा वर अगली आपको इनने ऐस से की जन गणना करा लेने का मौका था, जिसमें कि जाती की जन गणना करा ही जा सकती थी, लेकिन उस से ठीक पहले वीपaney सिंग मंडल कमिशन की रिपोर्ट का वो हिस्सा लागू करते हैं कि कें सरकार की नोकरियों में 27% आरक्षन दिया जाए गार पुरिदेश में बहुत पुथल-पुथल मस्ती है और उनिसी क्यानवे की जनगंदा में यह पॉसबल नहीं हो पाता है कि कास्ट का सेंसस कराया जा सके तो उनिसी क्यानवे आपका फिर निकल गया यह हिस्ट्री की टाइम लाइन है मैं आपको एक एक इस्टोरिकल येर और उसका इपॉक्ट बता रहा हूं कि किस तरह से इस थिंग प्रोग्रेस्ट एक्टिली तो इसके बाद का आपका पिरिड आता है 2001 की जनगंदा 2001 की जनगंदा में ये संभव था कि जाती की जनगंदा करा ली जाए क्योंकि मंडल कमिशन की रिपोर्ट को सरकार मान चुकी थी और ये सरकार का मेंडेट था कि जाती की जनगंदा इसके बाद आपको करा लेनी चाहिए लेकिन इससे पहले क्या होता है कि देवोगोडा और गुजराल की सरकारें आती है SD देवोगोडा की सरकार अपने छोटे से कारिकाल में कैबिनेट की एक बैठक करती है और यह फैसला करती है कि अगली जो जनगन्ना होगी 2021 की इसमें हम कास्ट का सेंसस करेंगे यह कैबिनेट का फैसला हो जाता है भारत सरकार का फैसला भारत सरकार का फैसला होता है चाहे वो बदलती रहे कोई और सरकार आए जाए तो भारत सरकार ने फैसला कर लिया कि कार सेंसस होगा यह नोटिफिकेशन आपको वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा लेकिन 2001 से पहले अटल विहारी बाजपई की सरकार आ जाती है याद कीजिए 13 दिन के एक सरकार आती है जिस सरकार को मालूम है कि हमारा पतन हो जाना है क्योंकि भहमत उस सरकार के पास नहीं है सबसे बड़ी पार्टी होने के नाथे उनको बुला लिये जाता है 13 दिन की सरकार कुल मिला कर सिर्फ 8 फैसले करती है जिसमें NRON का फैसला है, Dabhol Power Plant का उन फैसले है उन फैसलों में, कुल 8 फैसलों में एक फैसला ये है कि कास्ट सेंसस नहीं होगा आप समझ लीजिए कि OBC कास्ट सेंसस को लेकर कितना सतर्खर, कितना अलर्ट है और उसको लेकर उसका कितना विरोध है, कि जो सरकार 13 दिन के लिए आई है वो सरकार भी फैसला करके जाती है, कि हमको कास्ट का सेंसस नहीं कराना है वाजपेई की सरकार ये फैसला करती है, और देवगड़ा सरकार के फैसले को पलड़ देती है अब उस समय लालकृष्णाडवा ने गिरह मंतरी थे भारत के और उन्होंने फैसला किया कि कास्ट सेंसस नहीं कराएंगे सेंसस हमेसा होम मिनिस्ट्री के फंडर में आता है तो इस तरह से 2001 काल गवर्स निकल गया तो आपको देखिए कि मंडल कमिशन के बाद जनगनना के बाद जनगनना होती जा रही है उसके बगार आपको पॉलिसी बनते जा रही है OBC Development Fund आ गया कि इन सरकार OBC के Development के लिए राज्यों को पैसा दे रही है लेकिन OBC का आकड़ा ही नहीं किस राज्यों को कितने पैसा देना है कोई जानकारी नहीं आज भी नहीं है तो पॉलिसीज पर पॉलिसीज बनी जा रही है लेकिन बगए रांकड़ते मतलब जैसे आप समझिए कि टनल में आप तरनल में आप है उरणग में है जिसमें कोई रोश्डी नहीं लेकिन आपको चलना है तो ये जो एक कवर्ष है ये भी निकल गया मैंने आपको बताया किस तरह से बाजपई के समय में ही वो जनगर्णा होती है 2001 जो समय बाजपई जी की सक्राव इसके बाद की जनगर्णा आती है 2011 2011 में हम जाती जनगर्णा के सबसे करीब पहुँच गये थे जिसमें की जाती की जनगर्णा हो सकती थी 2011 को मैं थोड़ा डिटेल में बताता हूं जो नए लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं विक्रम सरोज जी कुल कमल यादव जी अर्विन यादव जी शुरेश गुर्दिक कुमार जी इन सबसे निवेधन है कि आप इस वीडियो को कि प्लीज शेयर कर लें ताकि आपके मित्र भी इस वीडियो को देख सकें और आपके कुश्चेंस में देख रहा हूं लगातार इसका मैं जवाब देने की भी कोशिश करूँगा सारे कोश्चेंस अब इस समय मेरे पास हैं विरेंद्र भगत जी बहुत हो शुक्रिया सुरेश कुमार जी आप सबके कुश्चेंस में देख रहा हूं और कोशिश करूँगा कि इस बाचीत के आखिर में उनका जवाब में देख रहा हूं तो यह जो 2011 का वर्ष था इससे पहले भारत में OBC के अंदर में क्योंकि देख रहे थे यह सारे सवाल उठने लगे थे खास करके तमिलनाडू में आंधर पुदेश में करनाटक में जहां पर OBC की चेतना बहुत ज़्यादा है केरल में फिर आपको एक लेवल तक महराष्ट में जहां OBC बहुत जागरूक है इन सारे राज्जियों में जो आज़ादा पढ़े ल 10 में और इसमें 40 के आज़ पास मेरे ख्याद से एक्जेक्ट नमबर 42 है इतने वक्ताओं ने इसमें अपनी बात रखी दो दिन पूरी बहस चलती है लगब 10-10-12-12 घंटे की बहस चलती है और इसमें सारे लोग पार्टिसिपेट करते हैं सारी पार्टियां पार्टिसिपे हुकमदेव नारायन यादो जी हैं आपको संदीब दिछित हैं कॉंग्रेस की तरफ से सारी पार्टियां आपको बीएसपी की तरफ से दारा सिंग चोहान थे इसमें सपा की तरफ से इसमें आपको मुलायम सिंग यादो जैसमें आपको बताया ही है तो यह सारे नेता पर 40 अलग अलग जो नेता हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और 6 और 7 जून की आप पार्लियमेंट की अगर कारिवाई वेब साइट पर देखेंगे लोगसभा की साइट पर ता आपको दिखेगा कि इसमें हर नेता ने हर वक्ता ने कास्ट सेंसस का सपोर्ट किया और भारत में पहली बार लोगसभा के अंदर में कास्ट सेंसस कराने पर आम सहमती बन गई अब जब आम सहमती बन ही गई तो मनमोहन सिंग ने उससे पहले आपको UPF की मीटिंग होती है जिसमें सोनिया गांधी कहती है तो कास्ट सेंसस हमें करान चाहिए इसके अद्मन महान सिंग इसकी घोषना करते हैं लोगसभा में आके कि लोगसभा की जो भावना है इसके हिसाब से से जुड़ा होगा फैसला कराया जाए तो सारे लोग निश्चिंत हो गए इसके पीछे बहुत सारे लोगों ने जमीनी काम किया है जैसे जनहीत अभ इस बीच में चले और आपको खास करके साउथ में तो बहुत इसको लेकर बहुत अग्रेसिव किसम का मुवम्मेंट चला ज्यादा पढ़े लिखे लोग में अपने अधिकारों को लेकर सचेत लोग में तो पूरे देश में सारी पॉलिटिकल पार्टीज का कंसेंसस बन जा कास्ट की सत्ता, समाजी की सत्ता, बहुत सारे फैसले होते हैं सरकार के, सुप्रिम कोट के, जो लागू नहीं होते हैं क्योंकि समाज की सत्ता उसको खिलाफ होती है, और जो समाज की सत्ता है, बिरोक्रेसी, जुडिशियरी, मीडिया, इन भारे इंस्टिचूशन के जरिए reflect होती है तो मीडिया ने इसके बाद कास census को के खिलाब लगातार campaign चलाना शुरूब किया और bureaucracy उसमें active हुई जो उससमें census commissioner थे चंदर मौली सहाब उन्होंने बकाईदार एक report भेज़ दी कि हम नहीं करा पाएंगे संभो नहीं है चिदंबरम सहाब उससमें विचार करने के लिए हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा और इन सारे लोगोंने सड्यंत्र करके जिसमें Congress की सरकार थे उसमें Congress पर ये पाप है उन्होंने जाती की जनवर्णा नहीं होने दी 2011 में जबकि इसको लेकर उनके पास consensus था आम सहमती थी कोई विरोध नहीं हो रहा था इसके बाजूद उन्होंने जाती की जनवर्णा नहीं होने दी Congress की सरकार ने उसमें और उन्होंने ये फैसला किया कि 2011 की जनवर्णा में सर्वे के साथ करा लेते हैं अब सर्वे और census अलग अलग तरह की चीज़ जाहिर है लेकिन Congress ने ये काम किया और उन्होंने भारत में जाती की जनवर्णा नहीं होने दी और एक फरजी किसंकी गिंती का एक सिलसला सुरू कर दिया और त्रिपुरा के गाहों से उन्होंने इस census की सुरुवार्ण कर दी जिसमें की कोई टाइम लिमिट नहीं थी जिसमें सरकारी कर्मचारी शामिल नहीं होते थे जिसको तो सेंसस एक्ट 1948 से के अंदर भी नहीं रखा इसकी वज़े से आप इसमें सिक्चक नहीं इंक्लूड कर सकते हैं जो मतलब राइट और एजुकेशन एक्ट है उसके तहट यह है कि सेंसस और एलेक्शन के लावा किसी काम में आप सरकारी सिक्चक को इन्वाल्व नहीं किया तो आप ने सिस्चकों को involved नहीं किया आपने की अएक काम किनको दे दĩा अंगणवाडी वर्कर को एंजियो वर्कर को प्राइट कंपनियों को लोगों को आपने लगा दिया कि संसस कर क्या हो अभी एक आदमी मैं आप समझे एक यूपी में कानपूर का एक आदमी है वो जंगना करता है तो अपने जिल्न में अपने इलाके में जाता है उसको पता होता है कौन क्या है अब बाहर का एक आदमी एंजी ओ का कर्मी आंगनवाडी का कर्मचारी इन सब को भेजकर कॉंग्रेस की सरकार ने जंगना सुरू करा दी उसका बजट लंबा होता चला गया साल सब्सक्राइब सब्सक्राइब अब एक साल उनका भी निकल गया अब इसके बाद उन्होंने तमाम जन्गन्ना कहा कि अब जन्गन्ना तो पूरी हो गई कितना खिशते हैं उसको 5 साल तक जन्गन्ना चलती रही जो कामर्थ 28 दिन में पूरा होता है जितना सड्य अंतर इसके पीछे है तो इसके बाद अब आखड़े आ गए अब अरुझेटली एक दिन अचानक से दिल्ली में प्रेस करते हैं और कहते हैं कि जाती की जन्गन्ना तो हो गई है लेकिन उसमें 9 करोड गलतियां आई है और 43 लाख जातियं की लिस्टिंग हो गई है अब इस जन्गन्ना का हम क्या करें तो जन्गन्ना की रिपोर्ट जारी नहीं हो पाएगी तो लेकिन अब 5,000 करोड रुपे खर्च हो गए ते 4,893 करोड रुपे एग्जेक्ट अगर आपको बताओं तो 4,893 करोड रुपे खर्च हो गए जन्गन्ना हो गई लेकिन आकले जारी नहीं हो सकते हैं क्योंकि 9 करोड गलतियां है और 43 लाख जातियां और गोतर के नाम आगए है उन्होंने कहा कि ऐसा करते हैं कि जो निती आयोगा है उसके डिपटीच चेरपर्सन प्रफेसर अरविंद पनिगडिया की ये कमिटी बना देते हैं चीक है भाई साथ, तो अर्विन पनगडिया की कमिटी बन गई, उन्होंने का कि तीन सद अस्य कमिटी बना जाते हैं, ठीक है, तो लेकिन अब बाकी तीन कमिटी में तो बाकी दो मेंबर की घोशना करनी पड़ेगी, तो मोधी सरकार ने बाकी दो कमिटी के मेंबर की घोशना कभी की ही नहीं दो साव लाद अर्विंद पनिगडिया साब दरसल आये थे कोलंबा एनिवर्सिटी से एकॉनोमिक्स के प्रोफेसर है कि भारत की एकॉनमी को चलाएंगे इसके जिम्मा समाला थे भारत की एकॉनमी जब गिरने लगी अस्त्वेस्थ होने लगी अर्विंद पनिगडिया ये नितियायों का काम छोड़के वापस अपनी नौकरी में चलेगा एक भै अपनी नौकरी बचाओ नितियायों के चक्कर में पता चला बजनामी भी होगी दुनिया भर में कि अर्थवस्था समली ने डिमोटाइशन वगरा हो गया है साय और जीस्टी पॐस्टी होने के वाज़ा सिर्थवस्था गढ़े में तो कॉलंबिया भागो अब अर्विंद पनिगडिया साहब जिनको जिम्मा था और घुक कास ठैस्यायों को ठीक करके सैंसर संस की रिपोर्ट जारी करनी है अर्विंद पन्गडिया साहब वापस भागे कोलंबिया इन्वर्सिटी और पन्गडिया कमीटी की कोई बैठक हुई नहीं एक भी बैठक नहीं क्योंकि बाकी दो सदेश्यों के नाम मुदी साहब नहीं नहीं किये तो उसके बाद एक दिन एक प्रेस लिए जाती है कि मांग पर भी इन्होंने 4,893 रूप्य खा लिए और एंजियों को बाट दिया हैंड़ डिवाइस खरीद लिए जिसको बाद में शेक दिया गया और कम से कम 2-3,000 करोड का इसमें घुटाला भी हो गया और आंखड़े भी नहीं आये तो 2011 की जंगंड़ना इस तरह से आप आपको चुनाव होना है को जार इन्हीं में चुनाव से पहले एक दिन राजनाथ सिंग अचानक से एक दिल्ली इंप्रेस कॉंफेंस करते हैं और यह कहते हैं कि अगली जो जनगंड़ना होगी उसमें हम OBC की गिनती कराएंगे यह रिपोर्ट आप देख सकते हैं सारी में तो वो रिपोर्ट निकलके आ जाएगी टाइमस अफ इंडियस लेगें इंडियस एक्सप्रेस हर जगए रिपोर्ट वी है तो उन्होंने कहा कि OBC की जनगंड़ना तुम कराएंगे जी बहुत अच्छा आपको चुनाव से पहले OBC को लुभाना था आपने बोल दिया अब 2011 का चुनाव आपने घीत लिए और नर्यन्द मोदी ने हर पिषडी जाती का हूँ, मैं नीच हूँ, प्रियंका गानी मुझे नीच क्यों कहती है मैं नीच जाती पैदा हुआ हूं तो क्या मैं नीच हूँ, मैं फिषडी मा का संतान हूँ ये करने लगे मोधी साहब अपने हर भास तिसरे चोथे बासन में तो ये करते हुए और OBC सेंसस हम कराएंगे और OBC आयोग को हम समयजानिक दर्जा देंगे बगरे बगरे करके इन्होंने 2019 का चुनाओ सामप्रदाइक महाल में पुलवामा के बाद एक राष्टवाद का उभार करके और ये OBC का सवाल और OBC का के हम ही असल में हैं करके उन्होंने चुनाओ अपना निकाल लिया है अब इसके बाद 2021 में जनगन्ना सामने आ गई अब भी कराना पड़ेगा OBC का सेंसस आपने नांस किया है भारत सरकार के कालिन ग्रीमंद्रे नांस किया है तो आपको कराना चाहिए लेकिन अब 2021 का जो कुशनायर हम सब के सामने है उसमें हम देखते हैं कि जनगन्न जाति का कॉलम फिर गया अब लोगों ने पुछा ये क्या हुआ तो सरकार के मुँँ अब सिल गया है मतलब अब कुछ नहीं बोलना इस बारे में चुप चाथ अब इस तरह से आप देखेंगे तो 2020 में भी जनगन्ना नहीं होगी OBC से related reservation से लेकर OBC development fund OBC scholarship OBC का राज्यों को दिया जाने वाले विकास का पैसा सब कुछ होगा OBC related policies बनेंगी इस बीच में EWS related policies बन गई कि 10% reservation देंगे अब किसी राज्य में जो EWS के अंदर जो जाती हैं या जो वर्ग आते हैं किसी राज्य में 3% है, किसी में 5% है वहाँ आपने किन सरकार ने खका लगा कि हारे राज्यों में 10% reservation लागू करवा दिया अब जैसे तमिल नाडू में 3% है अपर कास्ट वहाँ जब कहा गया कि भी 10% reservation दो तो तमिल नाडू सरकार उस समें अंडिया की सरकार को उन्होंने कहा नहीं दे सकते और DMK नहीं विरोध कर दिया तमिल नाडू में आज जी EWS का आरक्षन नहीं है अंदर प्रदेश में EWS का आरक्षन नहीं उन्होंने कहा कि हमारे आटो किसी जगे का हमने आ रहे हैं 3% है किसी ने कहा 4% है आप कैसे 10% आरक्षन दे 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 उनको 36 गड़ में 3-4% अपरकास्ट के लोग होंगे अब वहाँ उन्होंने 10% आरक्षन लागू कर दिया EWS का तो यह अगर आंक्डे होते तो आप यह आरक्षन ही लागू कर पाते तो इन आक्ड़ों के बगर पॉलिशी बन रही है आप देखिए मतलब मतलब just see the audacity of the situation they have policies for OBC they have policies for upper caste but they don't have any empirical data to support these policies अभी इन policies को बगर डाटा के चलाया जा रहा है 2020 में आप फिर नहीं कराना चाहते है अब इसकी वज़र से देखिए 3-4 बड़ी समस्याएं खड़ी हो गई यह जन गरना का हिस्ट्री का पार्ट है तो मैं अपनी अपने इस पूरे वक्तवे का पहला हिस्सा मेरा कंप्लीट हो गया हिस्ट्री से जुड़ा हुआ आपको questions मैं लगातार ले रहा हूँ रहूल सिंग जी और सारे लोग जो है अमर यादव जी आपके सवाल मैं देख रहा हूँ और मैंने जैसे पहले भी request किया कि आप इस वीडियो को अभी इततकाल भी अगर share कर ले तो और लोगों तक ये बात पहुचेगी तो जनगंणा कांकड़े के बगार policies बन रही है 2021 की जनगंणा में फिर से कास्ट का कॉलम नहीं है सिर्फ SCST से उनकी कास्ट पूछी जाएगी अपरकास्ट से भी नहीं पूछी जाएगी जिसको अपरकास्ट बोलते हैं सवर्ण बोलते हैं बिज बोलते हैं आप कोई भी नाम ले लिजे जिसको जनरल कटेगरी आप या EWS कटेगरी या सुदामा कटेगरी जो भी नाम आप देना चाहें उनकी उनसे भी नहीं पूचा सर्वेहस की इसाफ से हमारे देश में इतनी भैस हैं, इतनी गाय हैं, इतने सूर हैं, इतने घोड़े हैं, ये सारे आकड़े आपको मिल जाएंगे, लेकिन इस देश में कितने ब्रामण हैं, कितने छत्री हैं, कितने ओबीसी हैं, कितने यादो हैं, कितने कुर्मी हैं, कितने क इसकी वज़ासे सबसे गड़ी इस प्रॉब्लेम तो यह हो रही है कि जो ओभी से का आरक्षन है वो लगातार खत्रे में क्योंकि इससे जुड़ा हुआ मामला हर समय जब कोर्ट में जाता है तो कोर्ट यह पूछता है कि आंकड़े कहां है ओभी से जुड़े वह आप इनको इतना आरक्षन क्यों दे दे रहे हैं तो हर बार आपको आरक्षन बचाना पड़ता है और लेकिन कोट कभी यह नहीं कहता है सरकार को कि कास्टेंस करा लो क्योंकि आप जानते हैं इस देश में नयाइपालिका किस तरह का चरित्र है और कोलेजियम से किस तरह के जज़ा आ लगातार जो आपको भारत में जो सवर्ण जजज हैं उनसे ये कोट्स भरे पड़े हैं आई कोट और सुप्रीम कोट तो वो हमेशा आपको OBC का जो आरक्षन है इसको वो सवालों के दाएरे में रखता है क्योंकि आपके पास आंकड़े नहीं तो सबसे बड़ी समस्च्च कि महाराष्ट में जो अस्थानिय निकायों में OBC को 27% आरक्षन क्यों दे दे रहे हैं सुप्रीम कोट ने उसको खारीज कर दिया और सुप्रीम कोट ने कहा कि आपको नाकड़े हैं कुछ हैं आप कैसे OBC का आरक्षन दे सकते हैं और इस वजह से वहाँ पर 5 या 6 जिलों मे अस्थानिय निकायों में OBC का आरक्षन इस समय रद है आज की तारीक में ये इस तरह के सवाल आपको खड़े हो रहे हैं पहला मामला तो यह है दूसरा मामला जो दिक्कट आ रही है वो कि भारत में कई सारी जातियां इस समय डिमांड कर रहे हैं कि हमको OBC के अंदर रखो ह हमारा representation नहीं है हमारे सिच्छा का स्तर नहीं है हम बहुत पिषड़े हुए है हमको आप आरक्षन दो इस तरह के कई आंदूलन जिसमें जाट आंदूलन है नौर्थ इंडिया में आपको इसमें पाटिदार का आंदूलन है गुजरात का इसमें आपको कपु का अंदूलन ह आपका मराठा आरक्षन का सवाल है महराष्ट का यह सारी जातियां यह डिमांड कर रही है कि हमें OBC का आरक्षन दो आरक्षन दो कम से कम लेकिन भारत सरकार इनको आरक्षन नहीं दे रही है और यह बता भी नहीं रही है कि आपको आरक्षन क्यों नहीं दे रहे हैं तब य जातियां का करती हैं, यह जातियां फिर आंदोलन कर रही हैं, सरकार की बहामरोडने कोशिश कर रही हैं, जब यह आंदोलन करती हैं, तो सरकार फारिंग कर देगी, पाटिदार आंदोलन हो, सरकार फारिंग कर देगी, मराठा आंदोलन हो, सरकार दमन कर देगी, लाठी चार् अगर आंकडे होते हैं तो क्या होता है भाई मराठा सरकार बताती कि देखो आपको 30% नाराष्ट में और आप सरकारी नौकरी में हो इतने आपका प्रेजेंटेशन है इसलिए हम आपको आरक्षन नहीं देने या बताते कि देखो आपकी संख्या इतनी है लेकिन आप सरकारी अस्तर बहुत कम है हम आपको आरक्षन देते हैं यह दोनों तरीके का फैसला तब होता जब आपके पास आंकडे होते हैं आप जाटों को बताते कि भाई हाँ आप तो ठीठाक जमिंदार माने जाते हो लेकिन सरकारी नौकरी मुत आप गयाब हो सिख्चा का अस्तर बहुत क है आप में पिछडापन भी इसकी वज़ाए है चाहते हैं यह कहते हैं आपकी परिख का फैंद स्रीह अपके पास बंग सकती हैं आपके बैणाओ इस वजए से पूरे देश में जाती रूद्र चिडा हुआ है च्योंकि सरकार के पास आंकडे नहीं है सरकार अपने empirical data के basis पर यह ने कहने की स्थिति में नहीं है कि आपको अमारत्चन देंगे या नहीं देंगे और उसका कारण बताने की स्थिति में तो यह दूसरी समझत्या तीसरी समझत्या सरकार ने OBC एक social political group के तौर पर जब मंडल कमिशन के बाद सीमर्ज हुआ इसको तोड़ने के लिए या और अच्छी नियत भी हो सकती है OBC का मटवारा करेंगे यह सरकार ने फैसला किया 2017 में मोधी सरकार ने 2 अक्टूबर के दिन गांधी जन्ती के दिन अनाउंस कर दिया कि हमें commission बनाएंगे High Court के जज रोहिनी की अधिक्सता में रोहिनी कमिशन बना दिया अब रोहिनी कमिशन को यह फैसला करना था कि कौन सी जातियां जो OBC के हैं उनको आरक्षन का ज़्यादा आब लाब मिल गया तो ज्यादा मिल गया उसको आप एक अलग कटेगरी में डालके कम आरक्षन देके उनको समयटो जिनको ज्यादा लाब मिल गया उनको अलग जगा समयटो और उनको भी थोड़ा कम हिस्ता दो अलग-अलग कटेगरी में बाढ़ दो आप OBC को अब यह OBC कमिशन को यह भी Article 340 के टहात बना दिया गया इसमें आपको बज्याल साव एक और्या डता है इन सब को सामयर करके अपने정을 कमिशन बना दिया अब इसकंशन को अनको अपने रिपोर्ट दे निए ती श्यां मैंने अंढेने इनके पास तो आकड़ा था हीक तो इन्होंने फिर सर्वे कराना शुरू कर दिया सरकारी दफ्तरों से आकड़े तो उन्होंने सच्चे जुटे कटा कर लिये और उन्होंने एक रिपोर्ट बना भी ली उसके अधार पुन ने कहा कि नौर्थ इंडिया में कुर्मी जो है उनको सबसे ज़्या सरकारी नौकरी है और दच्चिन भारत में वोकालिगा और खेवर और कुछ जातियां हैं उनका नाम लिया उन्होंने कि ये जातियां है इनके पास बहुत ज़्यादा है यादों के पास बहुत ज़्यादा रक्षना गया है तो अलग-अलग उन्होंने एक रिपोर्ट मीडिया में लीग करा दी जो सारी मीडिया में छपी फिर तो इसकी आधार पर जातियों के बीच में आपस के ज़गड़े सुरू हो गए आप तो पुर्मी साहब आप तो बड़ा रक्षन खागए लेकिन कोई आखड़ा नहीं है यह भी तो संभाव है कि करनाटक में वोक्कालीगा बहुत बड़ी जाती है 20% उनकी संख्या है और 20% वोक्कालीगा ने गर 18% नौक्रियां खा विली ले विली तो कौन सा तैचार कर दिया यह भी तो संभाव है कि कुर्मी यादव या उत्तरपदेश या बाकी रायस्थान में जाटों के अच्छी कासी संख्या है और उनको उसनी संख्या के अनुपात में नौक्री मिली हो यह भी तो संभाव है तो यह आखड़े नहों तो आप कहेंगे कैसे आपको इस समय इन जातियों का ना नंबर मालूम है ना इनके सिच्छा मस्तर मालूम है ना इनके सरकारी कुर्मचारी कितने यह मालूम है आप मनमाने तरीके से मोधी सरकार ने जाती उद्र लगाने के लिए रोहनी कमिशन बनाकर किस जाती ने जादा खा लिया किस जाती ने कम खा लिया इसके आंकले जाली कर दिया और जातियों के अंदर में अविश्वास पषैसर करा दिया है। Heider have a जातियों को जोजशा इनी मोडी करा वड़ी सरकात पाते है। ë 3 चान्या इसल्मलच तो समझ्या आपको इसस्ति को कितना संसाधन में हिस्ता दिया जाया है, कि OBC भारत में वो ग्रूप है जो सबसे ज़्यादा पैसा बैकिमें डालता है और बैंक से जो लोन मिलता है उद्ध्योगर व्यसाय करने के लिए उसमें उनकी हिस्सेदारी तीन से चार परसेंट है OBC बैंक में पैसा तो डाल रहा है चमा तो करा रहा है उसको वापस मिली नहीं रहा है बिजनेस कहां से करेगा OBC तो यह अंकड़ागर होता तो आज की तारीक में OBC मांग लेता कि भाई हमें बैंक लोन दो क्यों नहीं दे रहे हो मतला आप विजय हमालिया को आप पहले तीन ह 5000 लोन देते हैं नहीं चुकाता है फिर 5000 लोन देते हैं नहीं चुकाता है 9000 लोन देते हो नहीं चुकाता है विदेश भाग जाता है उसको आप लोगए और OBC के बिजनेसमेन को आयप दोन तो दे नहीं रहे हो, तो यह demand पैदा होती, क्योंकि यह अगर OBC के आखड़े होती, यह आखड़े हाई नहीं, यह OBC को कितनी scholarship मिलेगी, इस समय से 300 scholarship मिलती है, खिंद सरकार भारत में कम से कम 70 करोड OBC के लिए, सिर्फ 300 higher education के लिए, जो राजी उगांधी national fellowship है, 300 आपको scholarship देती है, भाई, OBC डिमांड कर सकता है, भाई, कम से कम 3 लाख दो scholarship, और हमको overseas के लिए, overseas के लिए तो आप scholarship ही नहीं देते हो, नहीं के लिए, OBC कितने जाते हैं, इसके आकड़ा ही नहीं है, और OBC के 27% हैं, तो 3 लाख अगर जाते हैं, तो 60,000 बच्चों को आप scholarship दो, आप एक भी scholarship नहीं देते हो, विदेश में पढ़ने के लिए, तो ये सारी demand आएंगी वहां से, जहां से ये data होगा, तो ये data ये कठा नहीं कर रहे हैं, तो इस तरह से बड़े-बड़े कुछ questions हैं, जो कि resolve नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि कार्ट का figure नहीं है, कार्ट का census नहीं है Even EWS का अंदर ये सवाल उठना चाहिए, EWS का अंदर में अगर 15 जातियां हैं, तो EWS का आरक्षन कहीं ऐसा तो नहीं है, कि एक जाती जो है, वो लगभग आधा EWS का आरक्षन खा जा रहे हैं, जो अब आपको civil service वगरा के जो नाम आ रहे हैं, उससे लग रहा है कि EWS का सारा लगभग आधा रक्षन तो एक जात खा जा रहे है, EWS का, EWS का अगर आपको उन जातियों का भी अगर आखड़ा होता, comprehensive caste census होता, तो ये आखड़ा भी आप EWS को भी दो हिस्ते में बाटते या तिन हिस्ते में, तो ये सारे सवाल हल तभी होंगे, जब caste का question आएगा, जाती है कि भारत में जनगन्ना के सवाल पर बहुत बड़ी जागरती हो, इस पार ये सवाल उठना चाहिए, कि अगर caste की census आप नहीं करा रहे हैं, तो जनगन्ना कर्मियों का हमारे घर में स्वागत नहीं है, आप करा लिजे, गिन लिजे, जिनको गिनना है, ये बहुत ज़रूर ये किस तरह की स्टीकर बनें और ये डिमांड हो, आप अपने जन प्रतिनियों से मिलें, उनको कहें कि कास्टेंस जब पिछली लोगसवा में आम सहमती थी, बीजेपी से लेकर, कॉंग्रेस से लेकर, लेफ्ट से लेकर सारी पार्टियां जिसके सहमती, बीएसपी से लेकर SP और RJD और DMK से लेकर ये IDMK और TRS सबसा मती जिस सवाल पर, उस सवाल को क्यों नहीं सरकार हल कर पा रही है, इस सवाल को पूछा जाना चाहिए कि क्यों ये सारा जो मामला है, आप कास्ट कर सेंसस, क्यों नहीं करा रहे हैं, किस चीसे डर रहे हैं, क्या पता चल जाएगा, ये ही पता चल जाएगा नहीं कापर कास्ट कर रिसोर्स में जादा कब जाए, क्या आज हमें नहीं मालूम है, मतलब ऐसा कोई ऐसा, ऐसी कोई बात है क्या कि जो, हमें अब पता चल जाएगी, तो आप इस कास्ट सेंसस करा लीजिए, इससे क्या दिवकत है, आप religion का अधार पर दंगय होते हैं, आप religion कहाँ करा एक ठा कर रहे हैं, तो आप religion का कोश्टन पूछ रहे हैं, यह सारेचेजें पूछ रहे हैं, तो इसके हिसाब से आपको caste का भी census कराना चाहिए, पुके एक बहुत बड़ा सवाल है, सिर्फ OBC के लिए ने, सारे नयाय पसंद लोगों के लिए सारे कास्ट का कोश्चन पूछा जानन पटेल साथ कह रहे हैं कि हम जन्वन्ना का ग्रोध करेंगे एक मुकेस मन पूछ रहे हैं कि मंदल कमिशन को क्रिमी लेर के साथ क्यों लाउट किया गया एक बड़ा सवाल इस पर हम फिर से बातचीत करेंगे मुझे लगता है कि ए अब IIM admission लेना है, OVC को fees में कोई छूट तो मिलनी नहीं है, 13 लाग की fees है, क्रिमी लेर को आपने आउट कर दिया, तो IIM की सीटें भरेंगे कैसे? तो यह सारे सवाल असल में पूछे जाने चाहिए, बड़ा important सवाल है, तो बहुत सारे से लोग कह रहे हैं, डीकुमार अब जुड़े हैं, और यह सारे लोग जंगन्ना के पक्षिमाम तोर पर अपनी बात कर रहे हैं, मुझे लगता है कि कमल साब कह रहे हैं कि कासिराम साहब मंदल कमिशन के बात कर रहे हैं, कासिराम साहब ने बहुत बड़ी मुहिम चलाई ती मंदल कमिशन को लागू करने क के लिए और कम से कम 300 सभाएं की थी इन इसारे इतिहासिक तथ्य और आक्ड़े हैं इसको सबको समझने की जरूरत है और सबका योगदान है इसमें मतलब ऐसा नहीं है कि का सेंसस के लिए सेंसस के लिए सहमती ऐसे ही बन गए थी और मंडल कमिशन ऐसे ही लागू हो गया था इस नाइन ओवी सी शिक्षकों का कि भरती का सवाल नरंदर सिंग साहब उठा रहे हैं कि यह घोटाला हुआ और इसमें कम से कम मुझे जानकारी है कि इसमें साथ से आठ जार ओवी सी शिक्षकों का पूर नौकरी नहीं मिली है यूपी में यह पड़े सवाल है इसमें तो रंजीत साहब एक सवाल पूछ रहे हैं कि बहुत कास्ट स्पेसिफिक मामला नहीं है यह एक हर कास्ट से जुड़ा हुआ मामला है किसी एक जाती को इसका ग्रोध नहीं करना जर जनगन्ना का सवाल असल में सिर्फ रिजर्वेशन का कोश्चन भी नहीं है इसको बहुत अस असल दस साल में आपके पास एक मौका है कि समाच और देश के बारे में जानकारी कट्था कर लो इसके बाद आप अपनी पॉलिसी के इसाब से देश चलाओ आप जनगन्ना ही नहीं करोगे तथ्यों के अधार पर आप कलपना कीजिए ना कि अमेरिका में एक सेंसस हो रहा है और अमेरिका में सेंसस हो रहा है कि ब्लैक्स और हिस्पैनिक्स को गिन लेंगे लेकिन वाइट्स को नहीं गिनेंगे मतलब ऐसी जनगन्ना हो सकती है क्या मतलब अमेरिक ये किसी भी देश में ऐसी जनगन्ना हो सकती है क्या दो कटेगरी को हम गिनेंगे नहीं और इन दो प्रफिट आने की exercise है यह reservation के exercise नहीं है इसके यह fallout हो सकते हैं यह इसका repercussion हो सकता है इसका implication हो सकता है इसका offshoot हो सकता है लेकिन यह सिर्फ आरक्षन का मामला नहीं है इसके अलावा हजारों से सवाल हैं जो आंकड़ों से जुड़े हुए हैं जो आंकड़ा एकठा कर लेना चाहिए फिर आप उसका चाहाँ जो करें सरकार तो भै ठीक है न आपके पास आंकड़े एकठा हो गए अंग्रेजों के पास अंग्रेजों ने तो आरक्षन नहीं दिय तो आपके पास आखड़े हों उसके वद आप policy बनाईए तो यह दरसल आपने सही बात एक स्वाल पूछ रहे हैं राव अनिश राय सहाब के वाई जर्वोलूएस का रख्षन आपको 10% देना है यह 10% क्यों है 9% क्यों नहीं है 11% क्यों नहीं मतलब आपके पस कौन सांकडा था जिसकी आदार पर आपको आप यह 10% के फिगर पर how you reached at this figure what is the empirical data you had in your mind or whatever in your census or survey क्यों 10% दिया आप भाई हो सकता है 3% देना चाहिए था या हो सकता है 15% देना था मतलब आपने 10% क्यों दिया इसके लिए आपके पास आंकडे कहा थे तो ये असल में एक बहुत मनमानी हुई है और भारत में एक बहुत बड़ा मेरे ख्याल से बहुत सामाजी कत्याचार हुआ है इसको लेकर इस देश के खास करके पढ़े रेखे प्रबुद्ध लोगों को जिसमें से हर में से आप चितने लोग देख रहा है इनमें से मुझे लगता है कि हर आदमी की ये हैस्यत है कि 400-500 लोगों तक अपनी बात पहुचा सकें तो जो भी सहमत है मेरे ख्याल से उनको इस बात को और इस डिवेट को वीडियो को और तमाम इस तरह के और वीडियो को शेर करना चाहिए जिसमेरे पहले भी कहा कि पहिए वीडियो को आप सुन रहे हैं बहुत बहुत आभार और उमीद है कि इस बातचीत में सहुचा महराज का उनकितर किया अब आदा साहिए जिकर किया यह सारे लोग मुंलाम लाएम सिंग यादो इन सारे लोगों में अपने अपनी कमिया खामियां भी रही होंगी लेकिन इन सबका एक-एक समय में इतिहाशिक योधान रहा है सबके साथ ही कोई व्यक्ति बनता है समगरता में देखना चेरा मिला पात्मान साथ समय कास्टेंस को लेकर काफी मुखर थे यह सारे जो एतिहास के तत्थ हैं आज की तारिक में गोपिनात मुंडे साथ नहीं है बीजेपी में रहे बहुत सारी नितियों पर आपको उनसे मतभेद हो सकता है लेकिन उस वक्ति ने बहुत सहास के साथ पारलामेंट में खड़े होकर कहा कि हम कास्टेंस चाहते हैं यह बहुत सहास का काम है तो यह सारे लोग हमारे एक तरह से आगे टॉर्च लेकर चलने वाले लोग हैं जिन्होंने अलग-अलग समय में अपने अपने भूमिकाय निभाई हैं तो उन सबको नमन करते हुए या बड़े आपके कुछ सवाल मैंने बहुत ज्यादा सवाल क्योंकि नहीं है जातर कमेंटस हैं तो जैसे ध्रमेंद्र कुमार के क्वोड़ कोशन कूछ रहे हैं कि बड़े निता हमेशा चुपि साधे नहीं रहते हैं अगर होता तो कास्टेंस का सवाल यहां तक नहीं पहु मुझ में नहीं है कि मैं किसी नेता को सिर्फ उसके एक एक एक्ट के वज़े से या उनके किसी खास समय मौन के आचरन के वज़े से उस नेता के सारे जीवन काल को और उसमें कियवे कारे को रद कर दूं खारीज कर दूं इतना हंकार मुझ में नहीं है इतना इतनी मेरी काबिल भी नहीं है तो इसी के साथ मैं अपना वक्तिव सुनाप्त करता हूं और आपसे निवेधन करता हूं कर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको आप शेयर करें और जो यूट्यूब चैनल्स वगरे तक पहुंचाएं अगर वो इसको अपने हां लगाना चाहते हैं बह